लो फ्रेंज, फिर्शाब लोग को सवथ है find इस वीडियो में आपको चाहँएं के इस बीडियो में आप के गाता से कर सकते है और आपको छोट रिफेगर करके का सकते हैं यहां पर देख सकते हैं, तो क्या ऐसे पर ढरत्रेक्स करके कस्ट्मर पील करेड कर सकते हैं इसके बाद data tab क्लिक करा next default field का एक function add करना होगा equal d last left hand packet double condition then add करना है prefix field जिए बाद double condition close comma which double condition start then table name क्की मैंने यहाँ पे table name का s fast capital next small or entry small letter add किया था the same table करने हम add का नहागा इसके बात right hand bracket close तो फ्रेंड अभी इसको close करेंगे then click yes to acceptance then double click the sales invoice तो फ्रेंड अभी bill number prefix add कर देंगे और customer select किया next add record किया तो new bill का prefix number display है और third में same number display हो गया तो next अभी फिर से है customer select किया तो prefix number automatic display नहीं आया तो इसके लिए आपको event procedure का after update VBA code use करना होगा then double click the sales entry तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तो first prefix number display आया और next prefix number display नहीं आया तो तो देन double click the sales inverse तो फ्रेंड आभी same bill number वे फिए default फिलुक का function add करना होगा उसके बाद plus one add करके increment number कैसे कर सकते हैं तो देन click bill number click property sheet click data then default फिलुक का same prefix का एक दिलास्ट फांक्शन आड करना होगा लेकिन यहाँ पर आड करना होगा schedule name bill number the last left hand packet doubleανération, bill number fill, double commission, close, double question then type करना होगा table name cell entry इसके बाद double commission close last right hand packet close then plusone ज зайक फिए उतके होगा unit double motivation करना होगा Type table name cell entry आड करना कि भाद menu आड क्राद अन क्रॉ कृbers यह था करना हो करना है इसलिए प्लास वान अ bater करना है आफ बिल नंबर increment number display देख सकते हैं तो फ्रेड अभी इसको क्रोज करेंगे देन क्लिक एस्टु सेफ चैन्स क्लिक सेल्स इन्वोईस तो फ्रेड अभी बिल नंबर प्रिफिक्स एड कर दिया next बिल नंबर टैप करेंगे सब्सक्राइब कर दिया 10 then customer select किया बिल टाइफ और एट रेकोट एट रेकोट किया next बिल में फी यह सेम नंबर डिस्पले होगा क्योंकि यह नंबर आपडेट नहीं हुआ इसलिए आपको अफटार अपडेट का एक फ़िविए आफिये एवन प्स worship Code इूश कर गाँगा हुआ तैनल नाव यह यह बिल नंबर और पिपैस नंबर अफ्डेट दिप्ट्पेफ सकते हैं तो फ्रेंट सेल सेंट में क्लिक किया तो यह पर देख सकते हैं सब सबस्कोर में का पहले का दिस्पेले, आया. लाकिन लास्ट पीवेस जो मैंने एंटर किया था इसी नमर का दिस्प्लेय अप्डेट नहीं हुआ तुसके लिए आपको आपको अप्डेट आफ्टर अप्डेट इवन फसे टूर पीवेकोट इसको नागा क्लिक बिलनमर क्लिक पॉपपटी शीट थैन क्लिक एवन तो यहा नमबर आफ्टर अप्डेट फिवेकोट इसको नागा है तो सबसे पहले आपको टाइप करना है दीम न्यू बील नमबर एस स्ट्रिंग प्रिश एंटर और डबल एंट टाइप कर सकते हैं नेक्स्ट दीम स्टिलिंग के यह एट करना है एस स्ट्रिंग प्रिश एंटर अभी न्यू बील टाप करना होगा न्यू बील एक्वेल टू फेलू एट करना होगा न्यू बील नमबर एक्वेल मी.बीलनमबर.फेलू मी.बीलनमबर.फेलू तो यह एक्वेलू न्यू नमबर से भी आफ दिस्पले कर सकते हैं नेक्स्ट स्ट्रिंग लिंग क्रेटरिया एक्वेल बीलनमबर का फिल एट करना होगा न्यू बीलनमबर एक्वेलू नमबर एक्वेलू नमबर थी आफका मिए इसट्रिंग लिंग क्रीटिकल बिलनमबर एक्वेलू डाबल कोडियू इक्वेल के बाद डाभल क्रेशोर टप करना हैं इसके बाद एंट सेंबल न्यू बिल नंबर प्रेंटर तो फ्रेंट अभी नेक्स्ट इप कॉंडिशन एड करेंगे तो यह इप कॉंडिशन जो डुब्लिकेट नंबर और एंटर एक्जिस्ट का टेक्स्ट एड कर सकते हैं तो अभी मैंने टाइप करते हैं इफ मी डॉट बिल नंबर एक्वेल और डी लुक अफ का फांक्शन एड करना है जो रिटन विलू डिस्प्ले करेगा बिल नंबर का तो अगर आप बिल नंबर लुक अफ विलू का यह फांक्शन एड करेंगे देन आफ न्यू बिल से भी यह बिल नंबर इनकेमेंड और डिस्प्ले कर सकते हैं तो इसकलिए यह दिलूक अफ बिल नंबर फांक्शन मैंने एड कर दिया हाँ भेने आम से लें मोल अंबर कौ से सिलिंग क्रिटिकल है अबुक्रेश में सब्रेश हमुराइज भूस बोक सफट करेंगे से में से फोली केद्ये करने से यह मैसेश डिस्प्ले रहाता है तो उसी मैसेश टेक्स यहां PAR यहापर ना होगा यहापर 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 कर दिया, double correction this bill number, colon double correction close and you case new bill number, string new bill number and symbol double correction then message text type कर सकते हाँ, तो मैंने यहाँ पर टैप कर दिया, you have already entered, जो अब double enter करेंगे, then you have already entered का message display हो जागा, और check your bill number, text, or duplicate, तो इसलिए यह message मैंने टैप कर दिया, you have already entered, comma, double condition, then back, underscore, space के बात यह underscore, add करना है, इसके बात, press enter, and vvcr, फिर से ensemble vvcr, and text लगा सकते हैं, प्लीज चेक, bill number, और cancel, duplicate, प्लीज चेक, bill number, to cancel, duplicate, तो तो देन, आप यह message, आने के बाद आपको पता चलगा, कि यह number आप अल्रड़ी, enter किया है, और इसको चेक करके, दूसरा, और cancel करके, दूसरा number, add करना होगा, then type vbcritical, double quotation, under duplicate, press enter, then me.undo, press enter, और यह if closing and tip, और last and sub, तो फ्रेंड अभी यह भी यह coat मैंने create कर दिया, अभी इसको save करना होगा, तो यह अपर आप देख सकते, bill number, और यह new bill number, तो फ्रेंड अभी इसको save कर दिया, next property sheet को भी close करके save करना है, then close form, फिर से डवल किक दा, sales invoice form, तो फ्रेंड अभी customer को select करेंगे, इसके बाद bill number, prefix number add करके new bill add करेंगे, सबस्के मैंने यहाँ पर tap कर दिया, prefix number sinv, then bill number tap कर दिया, 10, अभी customer को select करेंगे, इसके बाद bill rate, bill tab and sell tab select करके, bill create करेंगे, add product, तुसरा product select कर दिया, तो अभी add record में क्लिक करेंगे, याने की add new bill, तो यहाँ पर आप देख सकते है, 11 new bill create होगे, update होगे और यह number इनकी मर्क होगा, अगर आप डारेक्ट दुसरा customer को select करेंगे, तो देन आप prefix और bill number का automatic display नहीं देख सकते हैं, तो इसके लिए आपको यह previous record को delete करना होगा, उसके बाद फिर से new bill create कर सकते हैं, तो अभी यह previous bill record को delete कर दिया, और फिर से new bill create करेंगे, तो यह मैंने first bill का record रखा है, next add record और add new bill, then select customer, select bill data, select bill type, select sell type, तो देन product sell करके new bill create कर सकते हैं, add new record, तो यह number, bill number automatic increment होगा, और यह number update होगा, next prefix number, same रहेगा, तो अभी फिर से add record में click किया, तो new bill create होगा, 13, और यह bill number, same display होगा, जो last मैंने tap किया था, क्योंकि मैंने default bill में last delust का function add किया था, इसलिए prefix का delust, text, display होगा, तो फ्रेंग अभी इसको close करेंगे, then double click the sell तो यहां पर आप देख सकते, अभी बिल नमबर से start होगा, और यह number increment होगा, तो फ्रेंग आगर आप new prefix number और new bill add करके, उसका number automatic display करना साता है, और update करना साता है, then new prefix text और new bill tap करना होगा, तो suppose यहां पर मैंने new prefix text add कर दिया, GST, then अभी बिल नमबर टैप करेंगे, new bill number 101, then 101 से bill number automatic update create देख सकते हैं, next customer select करेंगे, तो फ्रेंद देखा, next add record, तो यह new prefix number नमबर जो last tap किया था, और यह number last number से increment और automatic display हो गया, तो फ्रेंद इसी तरह से आप automatic bill number और purpose number create कर सकते हैं, तो यहां पर आप table cell entry भी आपर देख सकते हैं, तो last one zero और यह 101 से bill number और purpose number display हो, तो फ्रेंद सब्सक्राब में चैनल, वीडियो आच्छी तो hit like, share your friend, comment, मिलते हैं, next video में, thank you for watching morning